हे एवरीवन, मैं भावी, आप सभी का अपने ही चैनल bhaweeyash में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? I hope सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। सो फ्रेंड, आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही अमेजिंग सा फेसपैक शेयर करने वाली हूँ। अगर आप लोग भी उनमें से एक हैं, इस सर्दियों के मौसम में आपकी त्वचा बिल्कुल रूखी सूखी बेजान सी हो गई है, त्वचा में बिल्कुल ग्लो नहीं है, इस फेसपैक के बाद, इसे इस्तेमाल करने के बाद आपकी त्वचा भी कुछ ऐसे नज़र आएगी, एकदम ग्लोई और साफ सुथरी, बेदाग और सुंदर नजर नजर आएगी। हर कोई चाहता है कि उनकी त्वचा बेदाग और सुंदर नजर आए। इसके लिए आप लोगों को ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। इसे इस्तेमाल करें, उसके बाद त्वचा एकदम सुंदर नजर आएगी। सो फ्रेंड, ज़्यादा बातें ना करते वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले अगर फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आ रही हो तो एक लाइक कर दें। देखिए, सबसे पहले मैंने यहाँ पे चुकंदर लिया है, अच्छे से उसको साफ कर लिया था। साफ करने के बाद मैंने क्या किया, उसे उसके छिलकों को निकाल लिया। अब मैं इस तरीके से कद्दूकस कर लूँगी पूरे चुकंदर को। करने के बाद क्या करना है, हमें इसका जूस का इस्तेमाल करना है। यहाँ पे चुकंदर लगाने के इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं, सब कुछ आप लोगों को वीडियो में बताते चलूँगी। पहले इस फेसपैक को तैयार कर लेते हैं। ठीक, देखिए अब मैंने सारा चुकंदर का यहाँ पे कद्दूकस कर लिया था। करने के बाद अब मैंने एक छन्नी ली है। छन्नी की मदद से अब मैं क्या करूँगी, जितना भी चुकंदर है इसका सारा जूस मैं एक बाउल में निकाल लूँगी। ठीक, आप लोग देख रहे होंगे स्क्रीन में, सेम आप लोगों को भी ऐसे ही करना है। इसके बाद मैं क्या करूँगी, आप लोग देख सकते हैं ये इतना सा इसका जूस निकला है। ये जूस हमारे त्वचा के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है कि आप लोग एक बार इस्तेमाल करेंगे ना, मन करेगा कि बार-बार इस फेसपैक को अपनी त्वचा में अप्लाई करें। देखिए, तो अब इस फेसपैक को कैसे तैयार करना है। सबसे पहले मैं यहाँ पर लेने वाली हूँ besan. आप लोगों को पता ही है besan हमारे त्वचा में क्या-क्या काम करती है। अगर पता नहीं है तो वीडियो में आगे बताते चलूँगी, वीडियो पूरी इन तक आप लोगों को देखनी है, सब कुछ अच्छे से पता चल जाएगा। आप लोगों को पता ही है आधी अधूरी जानकारी कभी भी सही नहीं होती है। देखिए, एक चम्मच मैंने besan लिया, उसके बाद मैंने चम्मच से थोड़ा-थोड़ा करके ही मैंने इसमें जो चुकंदर का जूस है उसको ऐड किया। अगर आप लोग एक साथ ऐड करेंगे तो क्या होगा ना कि ये बहुत ज़्यादा पतला भी हो सकता है, और तो इसलिए आप लोग जल्दबाजी में काम ना करें, धीरे-धीरे से इस फेसपैक को डालते ही कर लेना है, मतलब मिक्स कर लेना है। अब देखिए, यहाँ पर मैंने एक लेमन लिया, लेमन को कट किया, उसका जूस ले लिया करीब एक चम्मच। अगर आपकी त्वचा को लेमन सूट करता है तो आप लोगों को लेमन का जूस लेना है। त्वचा को सूट नहीं करती है, त्वचा में कोई एलर्जी होती है लेमन से, तो आप लोग उसकी जगह टमाटर का जूस भी ले सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे ऐड किया है एक चम्मच aelovera जेल। Aelovera जेल के क्या फ़ायदे बताऊँ, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, ये आप सभी को पता ही होंगे। अब मैं यहाँ पर लेने वाली हूँ gulab जल। तो यहाँ पे gulab जल मैं एक चम्मच लूँगी, ज़्यादा नहीं लूँगी। अब जो ये फेसपैक है इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के लिए कम से कम आप तीन मिनट का टाइम दें ताकि ये आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। इनका फ़ायदा लगाने के बहुत ज़्यादा हमें मिले।
अब देखिए, मिक्स करने के बाद तुरंत इसे अप्लाई नहीं करना है, अच्छे से मिक्स कर करने के बाद हमें क्या करना है, मैं यहाँ पे इसको साइड पर रख दूँगी, कम से कम पाँच मिनट का रेस्ट टाइम इसको मैं दे दूँगी, ठीक। तो अब हमें दूसरी चीज़ जो मैं यहाँ पे बनाने वाली हूँ वो है स्क्रब। तो स्क्रब बनाने के लिए मैंने क्या इस्तेमाल किया है, मैंने यहाँ पे स्क्रब तैयार करने के लिए तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ मिल्क पाउडर। देखिए अब मिल्क पाउडर लेना कितना है, मैं यहाँ पे मिल्क पाउडर ले रही हूँ आधा चम्मच। उसके बाद मैं यहाँ पे दूसरी चीज़ जो ऐड करूँगी वो है gulab जल। देखिए तो gulab जल को भी कितना लेना है, आधा चम्मच ही gulab जल को भी लेना है। उसके बाद क्या करना है, आपस में दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है, ठीक। मिक्स करने के बाद हमें चेहरे पे इसे कैसे अप्लाई करना है। अब बहुत लोगों के दिमाग में ये चीज़ भी आ रहा होगा कि स्क्रब करना ज़रूरी है, तो हाँ जी बिल्कुल ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप लोग देखिए चेहरे में बहुत ज़्यादा डर्टी स्किन हो जाती है, चेहरा बहुत ज़्यादा गंदा पड़ जाता है, धूल मिट्टी प्रदूषण सब के कारण चेहरे की जो नमी रहती है वो कहीं खो सी जाती है। अगर आप लोग चेहरे में स्क्रब करेंगे ना तो इससे क्या होगा, चेहरा एकदम क्लीन और क्लियर नज़र आएगा। इससे आप लोग जो फेसपैक लगाएंगे उसके फ़ायदे आप लोगों को दुगने तिगने नज़र आएंगे, ठीक। तो आप लोग देख सकते हैं स्क्रब मैंने यहाँ पे तैयार कर लिया है। अब इसे चेहरे में कैसे अप्लाई करना है, देखिए चेहरे को सबसे पहले अच्छे से वॉश कर लेना है। चेहरे में कोई मेकअप क्रीम नहीं होना चाहिए, चेहरा एकदम साफ होना चाहिए। उसके बाद क्या करना है, इस तरीके से फिंगर की मदद से पूरे चेहरे में इसको एकदम मसाज करते हुए लगा लेना है। उसके बाद हमें क्या करना है, तीन मिनट का मसाज टाइम देना है। तीन मिनट तक हमें अच्छे से चेहरे को स्क्रब करना है ताकि हमारे चेहरे से डर्टी स्किन, जितने भी चेहरे में गंदगी हो सारा वो बाहर निकल के आ जाए और चेहरा हमारा साफ़ सुथरा एकदम क्लियर और क्लीन नज़र आए। तो देखिए आप इस फेसपैक को शादी या पार्टी में जा रहे हैं या कहीं घूमने जा रहे हैं घूमने जा रहे हैं तो उस टाइम पर भी एक घंटे पहले अपने चेहरे में इस फेसपैक को लगा सकते हैं। बहुत ही अमेजिंग से रिजल्ट मिलेंगे। ऐसा लगेगा कि आप जस्ट पार्लर से फेशियल करा के आए हैं, इतनी अच्छी ग्लो ये आपके चेहरे को देगा, ठीक। तो आप लोग इस टाइम पे भी कभी कभी भी इस फेसपैक को लगा सकते हैं। आप लोग इसे हफ्ते भर में अगर इस्तेमाल करेंगे चेहरे में इतने अच्छे नज़र आएंगे, चेहरा एकदम क्लियर साफ नज़र आएगा, चेहरे में कोई भी प्रॉब्लम आप लोगों की नहीं आएगी। तो इस तरीके से मैं तीन मिनट का मसाज करूँगी। करने के बाद मैं चेहरे को अच्छे से नॉर्मल पानी से साफ़ कर लूँगी, ठीक। साफ़ करने के बाद उसके बाद मैं फेसपैक जो हमने तैयार किया है उसे अप्लाई करेंगे। तो आप लोग इसे, अगर आप लोग इसे हफ्ते में एक बार भी इस फेसपैक को अप्लाई करेंगे, ऐसा आप लोगों का मन करेगा कि बार बार आप इस फेसपैक को अप्लाई करना, चेहरे में लगाना पसंद करेंगे। इतने अच्छे रिजल्ट आप लोगों को जो हैं इसके नज़र आएंगे, ठीक। देखिए तीन मिनट यहाँ पे हो चुके हैं। अब मैं क्या करूँगी, अपने चेहरे को अच्छे से साफ कर लूँगी, ठीक।
तो आप लोग देख सकते हैं सिर्फ स्क्रब करने से चेहरा मेरा कितना साफ़ सुथरा और क्लीन नज़र आ रहा है। अगर आप लोग मेरे कहने पे मेरे तरीके से जैसे मैं बता रही हूँ वैसे ही आप लोग भी सेम इस सारे स्टेप को फॉलो करेंगे, आपका चेहरा भी ऐसे ही साफ़ सुथरा और क्लियर नज़र आएगा। तो देखिए, जैसे कि मैंने बताया था चुकंदर के फेसपैक लगाने के बहुत से फ़ायदे हैं। त्वचा को निखारने में काम करता है, त्वचा को हेल्दी और सुंदर बनाने में काम करता है। इसमें ये चुकंदर विटामिन सी से भरपूर होता है। इसमें विटामिन एजिंग के लक्षण होते हैं, जैसे झुर्रियों को कम करना, स्किन को टाइट रखना। अगर त्वचा लटक जाती है, ढीली हो जाती है, उसको ये एकदम टाइट बना देता है। साथ ही साथ अगर आप, जब आप लोग सनलाइट में निकलते हैं ना, जब बाहर निकलते हैं, धूप में निकलते हैं, जो सूरज की हानिकारक किरणें होती हैं, उससे भी आपकी त्वचा को बचाता है। तो देखिए आप क्या करना है, इस फेसपैक को लगाने के बाद पंद्रह मिनट का वेट करना है। पंद्रह मिनट बाद फिर हमें अपनी स्किन को साफ़ कर लेना है, मतलब चेहरे से फेसपैक को निकाल लेना है, धो लेना है। तो बेसन के बारे में तो आप लोगों को पता ही है, बेसन लगाने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। बेसन लगाने से हमारी स्किन से टैन टैन को हटाकर ये हमारी त्वचा को निखारता है, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स को हटाता है, झुर्रियों को कम करता है, फाइन लाइंस को कम करने में मदद करता है। ऑयली स्किन वाले भी इसे लगा सकते हैं, ऑयल चेहरे से कम करता है। तो देखिए अब मैंने यहाँ पे पूरे पंद्रह मिनट बाद चेहरे को अच्छे से साफ कर लिया है, धो लिया है। इस फेसपैक को लगाने के बाद इतने अच्छे रिजल्ट आप लोगों को नज़र आएंगे। आप लोग सच बता रही हूँ, बार बार लगाने आप लोगों का मन करेगा। तो आप लोग देखिए, आप लोग देखिए सॉरी लास्ट में लास्ट स्टेप बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। आप लोग कोई भी ऑयल ले सकते हैं, ऑलिव ऑयल या आप लोग कोकोनट ऑयल, जो भी आपके पास है उसे लें और हाथ में हल्का सा उसे घिस कर गर्म कर लें। उसके बाद इस तरीके से पूरे फेस पे लगा लेना है। एक मिनट का मसाज टाइम देना है, ठीक। लगाने के बाद एक मिनट का मसाज टाइम देना है और चेहरा एकदम साफ सुथरा। सो फ्रेंड आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ अच्छे से न्यू वीडियो के साथ। वीडियो पसंद आए तो please like comment share subscribe जरूर करें। Thank you so much, bye bye.